आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello friend, question है a long straight wire of radius R carries a steady current which is uniformly distributed through the cross section of the wire. The magnitude of magnetic field at a distance R1 and R2 from the center of the wire are B1 and B2 respectively. Then so ये हमने सिलेंड्रिकल वायर एक कंसिडर करा हुआ है। इसके cross-section में देखो, मान लो टोटल करंट I flow कर रही है, तो अगर हम लोगों को यहाँ से आर डिस्टेंस पर magnetic field निकालनी होती है तो हम लोग एम्पियर सर्किटल लॉ लगाते हैं, यानी कि हम लोग एक आर डिस्टेंस पर एक लूप मान लेते हैं। तो अगर आप ऊपर से देखोगे तो ये कुछ इस प्रकार से दिखेगा, ये आर radius का एक सर्कल दिखेगा। तो एम्पियर सर्किटल लॉ बोलता है कि line integral of B dot D L is equal to mu naught I enclose. B इस केस में क्या होगा, सपोज कर लो जो करंट I है वो ऊपर की ओर फ्लो कर रही है, मतलब इस सिलेंड्रिकल वायर के अक्रॉस पूरा ऊपर की ओर फ्लो कर रही है, तो ये करंट जो आती हुई दिखेगी हमको इस तरह से दिखेगी आते हुए। और आई इंक्लोज का मतलब जो आर radius का सर्कल है इसके अंदर वाली जितनी करंट है वो हमको लेना है। अब इसकी वजह से magnetic field की डायरेक्शन किस तरफ होगी, by right hand thumb rule हम लोग किसी भी करंट एलिमेंट को ले लें तो सबकी वजह से magnetic field अपवर्ड डायरेक्शन में लग रही है इस पॉइंट पर, है ना। तो अगर हम लोगों को ये डीएल का इंटीग्रेशन करना है तो डीएल एलिमेंट लेंगे तो उसकी भी डायरेक्शन इधर ही होगी। तो देखो बी डॉट डीएल जो होगा वो B into D L into cos zero बन रहा है, इनके बीच का एंगल जीरो है और उसको हमको इंटीग्रेट करना है। म्यू नॉट, यहाँ पर आई इंक्लोज क्या होगा, आई इंक्लोज निकालने के लिए आपको करंट डेंसिटी मल्टीप्लाइड बाय इसका एरिया करना होगा, pi small R square. Current density क्या होती है, total current upon total area. तो टोटल एरिया को मान लो पाई कैपिटल आर स्क्वायर है, यानी कि कैपिटल आर क्या होगा, इसकी टोटल radius होगी into pi small R square. तो आई इंक्लोज यहाँ से क्या आ जाएगा, R square by capital R square into I. तो यहाँ पे करेंगे तो बी इंटू डी एल, यानी यहाँ पर क्या होगा, टू पाई स्मॉल आर होगा सरकमफ्रेंस के बराबर, इज इक्वल टू यहाँ पर आई इंक्लोज की जगह R square by capital R square into I रखना है। तो यहाँ पर हो जाएगा mu naught R square by capital R square into I.
यहाँ से देखो एक स्मॉल आर कट जाएगा, तो बी जो है वो आ जाएगा आपका mu naught I R divided by two pi into R square. तो ये magnetic field आ जाएगी। इसका मैग्नीट्यूड हमने निकाला है अभी केवल, ठीक है। तो यहाँ से आप क्लियरली देख सकते हो जब R less than capital R है तो हमारा फॉर्मूला ये आया है। अब अगर हम लोग दूसरा केस माने कि आर जो है वो हम बाहर की ओर ले रहे हैं, सेकंड केस में आर आप बाहर की ओर लीजिए, तो बस देखिए हमारा जो लूप बनेगा वो ये वाला बनेगा। तो यहाँ पर ये बाकी सब सेम रहेगा, B, B into D L की जगह टू पाई आर ही रहेगा, जो हमने लूप लिया है उसी को इंटीग्रेट करा है, mu naught into I enclose. इस केस में अब देखो आई इंक्लोज केवल आई ही रहेगा, तो यहाँ पर बी बराबर आ जाएगा mu naught I upon two pi R. So ये magnetic field आपका कब आएगा, जब आर का वैल्यू ग्रेटर देन हो radius of wire के, ठीक है। तो अभी जो हमारा ऑप्शन होगा वो देखो, जब आर वन और R two less than R हो और आर वन और R two greater than R हो, तो हमें बी वन और बी टू की फाइंड, वैल्यू फाइंड करनी है। तो देखते हैं, आर वन की वैल्यू लेस देन आर मानते हैं, आर टू की वैल्यू लेस देन आर मानते हैं। तो जब आर की value less than radius of wire हो तो जो magnetic field है वो देखो ध्यान से देख रहा, बाकी सब कांस्टेंट है, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आर के, बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आर के, तो B one upon B two जो होगा वो R one upon R two के बराबर होगा। तो ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन नंबर हमारा वन तो सही हो जाएगा। सेकेंड ऑप्शन में हमें निकालना है जब आर वन और R two greater than radius of wire हो, तो जब R greater than radius of wire होता है तो देखो बी जो है वो डिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल में है। इसका मतलब अगर B one upon B two आप यहाँ से लिखोगे तो वो R two by R one आना चाहिए, बट यहाँ पर इस केस में क्या दिया हुआ है, R one upon R two दिया हुआ है, तो ये गलत हो जाएगा। और ये वाला तो पहला वाला ही केस है, यहाँ पर R two by R one कर दिया तो ये गलत हो जाएगा। तो केवल और केवल ऑप्शन वन हमारा सही होता है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।